Hello everyone, welcome to learning education. Learning education में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है फ्रेंड। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मध्य प्रदेश पुलिस कांस्टेबल परीक्षा 2022 के संभावित प्रश्न पत्र। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में एमपी पुलिस के एग्ज़ाम चल रहे हैं, इसी को देखते हुए यह वीडियो बनाया गया है। इसमें जितने भी संभावित क्वेश्चन हैं उन क्वेश्चनों को बताया गया है जो आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं और काफ़ी इम्पोर्टेंट है। ये वीडियो एमपी पुलिस के साथ साथ हाल ही में आयोजित होने वाली जो भी आगे आएंगी परीक्षा, जैसे कि एमपीएसआई, पटवारी, फॉरेस्ट वगैरह जितने भी एग्ज़ाम है मध्य प्रदेश के, उनके लिए भी काफ़ी हेल्पफुल रहेंगी। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं प्रश्नों से। आगे बढ़ने से पहले बता दूं फ्रेंड, यदि आप हमारे चैनल पर नए हो और चैनल को अभी तक के सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि समय समय पर आपको ऐसे ही वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो पहला क्वेश्चन है, आपको बताना है पताल पानी रेलवे स्टेशन का नया नाम क्या रख दिया गया है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि अभी एक राजनीति में एक ट्रेंड चल रहा है कि सभी शहरों के नाम, शहरों या किसी भी फेमस स्थलों के नाम बदले जा रहे हैं। ऐसे ही मध्य प्रदेश में काफ़ी नाम चेंज देखने को मिला है और इसी के ऊपर से क्वेश्चन भी आ रहा है जो कि अभी एमपी पुलिस में पूछे जा रहे हैं शिफ्ट बाय शिफ्ट। तो इस दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ऐसे ही आपको बताना है पतालपानी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है। ऑप्शन है आपके पास बिरसा मुंडा, टांट्या भील, रानी कमलापति या इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड टांट्या भील। टांट्या भील के नाम पर ही पतालपानी रेलवे स्टेशन का नाम रख दिया गया है। अब से टांट्या भील रेलवे स्टेशन नाम से जाना जाएगा इसे। और यदि पतालपानी रेलवे स्टेशन की बात की जाए तो यह इंदौर में स्थित है। ऐसा भी पूछ लिया जाएगा कि यह कहाँ पर स्थित है, तो इंदौर में। ऐसे ही रानी कमलापति रेलवे स्टेशन जो कि भारत का सबसे बड़ा और पहला प्राइवेट रेलवे स्टेशन है, हबीबगंज रेलवे स्टेशन, जिसका नाम अभी हाल ही में चेंज हुआ है और रानी कमलापति रखा गया है। और बिरसा मुंडा जी की जयंती पर ही अब से पंद्रह नवंबर को जनजाति गौरव दिवस मनाया जाएगा। तो इतन, इस प्रश्न से इतना काफ़ी है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चढ़ते हैं।
अगला है मध्य प्रदेश किस विश्वविद्यालय में, मध्य प्रदेश के किस विद्यालय में, विश्वविद्यालय में रानी दुर्गावती सृजन पीठ स्थापित है? ऑप्शन है आपके पास रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय, देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय, विक्रम विश्वविद्यालय, डॉक्टर हरिसिंह हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय। देखो फ्रेंड, इस क्वेश्चन से काफ़ी सारे हमें आंसर भी मिल चुके हैं और क्वेश्चन भी, जैसे कि आपसे पूछ लिए जाएंगे कि रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय कहाँ है, तो ये भी एक जबलपुर में स्थित है। और जैसे कि देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय कहाँ है, तो इंदौर में। तो आप ऐसे लिंक करके क्वेश्चन को पढ़ा करो तो काफ़ी याद रहता है, इसलिए हमारे द्वारा इसमें काफ़ी डिटेल दी जाती है। यदि रानी दुर्गावती सृजनपीठ की बात की जाए तो देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय जो कि इंदौर में स्थित है, यहाँ पर है सृजनपीठ। और जैसे ही ऐसे ही अगर देखा जाए तो डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय जो कि सागर में है और ये मध्य प्रदेश का प्रथम विश्वविद्यालय है जो 1946 में स्थापित हुआ था। ये भी काफ़ी बार पूछा गया है कि मध्य प्रदेश का सबसे प्रथम विश्वविद्यालय तो डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय। और इसमें मुक्ति बोध मुक्ति बोध सृजनपीठ है। और जैसे कि विक्रम विश्वविद्यालय जो कि उज्जैन में है, इसमें प्रेमचंद्र सृजन पीठ स्थापित है। और रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय जो कि जबलपुर में स्थित है, इसमें सुभद्रा कुमारी चौहान सृजनपीठ स्थापित है इसमें। और देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय में एक और है, गांधी शोध पीठ भी प्रस्तावित है यहाँ पर। तो इस देखो फ्रेंड, इस क्वेश्चन से कितने सारे इन्फॉर्मेशन मिल गई आपको। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यदि फ्रेंड आपको हमारा सेशन अच्छा लग रहा हो तो लाइक ज़रूर करें, लाइक और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। अगला है, मध्य प्रदेश में आदिवासी लोक कला परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई थी? आ, कभी आ, अभी देखा जाए तो सीएम द्वारा काफ़ी योजनाएं वगैरह चला रहे है जनजाति के विकास में, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आदिवासी। तो आदिवासी लोक कला परिषद की स्थापना बताना है आपको। ऑप्शन है आपके पास 1970, 1980, 1990 या 2000। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड 1980। 1980 में ही आदिवासी लोक कला परिषद की स्थापना की गई थी, जो कि इसका मुख्यालय भोपाल में स्थित है। और जनजाति विश्व जनजाति संग्रहालय भी भोपाल में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट है प्रदेश का राजकीय पुष्प, सॉरी यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया, पुष्प बताना है आपको कौन सा है।
आप क्वेश्चन को अच्छी तरह पढ़ना सीखिए, क्योंकि कई बार हम क्वेश्चन को उतने पढ़ नहीं पाते और टिक कर देते हैं। जैसे कि काफ़ी लोग कमल को टिक कर देते हैं, जो कि नहीं, हमें यहाँ मध्य प्रदेश को पूछा है, क्योंकि जो कि इसका राइट आंसर हो जाएगा सफ़ेद लिली। सफ़ेद लिली मध्य प्रदेश का राजकीय पुष्प है। यदि भारत की बात की जाए तो जो है कमल। तो आप क्वेश्चन को जरूर पढ़िएगा अच्छे से। अगला है, मध्य प्रदेश के गठन के समय एमपी में कितने ज़िले थे? जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ था और गठन कब हुआ था आपको बता देता हूँ, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का गठन हुआ था। तभी कितने ज़िले थे मध्य प्रदेश में उस टाइम पे आपको बताना है। ऑप्शन है आपके पास तिरतालीस, पैंतालीस, बावन या तिरसठ। यदि देखा जाए तो फ्रेंड बावन तो अभी जो कि वर्तमान में है मध्य प्रदेश में ज़िले, अगर वर्तमान की पूछ ली जाए तो वर्तमान में बावन ज़िला है। और अगर नवीनतम जिला की बात की जाए बावनवा तो निवाड़ी, ये भी पूछ लिया गया है अभी। इक्यावनवा जिला पूछ लिया गया था अभी एमपी पुलिस के पेपर में, तो हो सकता है कि बावनवा जिला भी पूछ ले, तो आपको बताना है बावनवा निवाड़ी जिला है जो कि छतरपुर टीकमगढ़ के आसपास है। और इसमें गठन के समय पूछा गया है तो तिरतालीस जिले थे गठन के समय। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, राजघाट परियोजना किस नदी पर है आपको बताना है। नर्मदा नदी, ताप्ती, बेतवा या चंबल। नदी से भी काफ़ी पूछा जाता है और नदी टॉपिक तो काफ़ी अच्छा है व्यापम के लिए, हर व्यापम की किसी भी एग्ज़ाम में नदी से क्वेश्चन आते ही है। तो यदि राजघाट परियोजना की बात की जाए तो यह बेतवा नदी पर स्थित है। और जो कि बेतवा नदी की बात की जाए तो यह रायसेन जिले के कुमरा गांव से, रायसेन जिले के कुमरा गांव से निकलती है। और नर्मदा जो कि आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी है इस, और ये पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली भारत की सबसे बड़ी नदी है। ताप्ती जो कि मुल्ताई से निकलती है, मुल्ताई बैतूल। चंबल ये जानापाव महू से निकलती है जो कि इंदौर में है। तो आप इन्हें उद्गम स्थल भी याद कर लीजिएगा नदी वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते जाए। नेक्स्ट है, एमपी का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान आपको बताना है कौन सा है। सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान या बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा और प्रथम राष्ट्रीय उद्यान है और इसे ही प्रोजेक्ट टाइगर में सर्वप्रथम शामिल किया गया था मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ तिहत्तर में। और इसके अगर देखा जाए तो वर्ग नौ सौ चालीस, लगभग नौ सौ चालीस वर्ग किलोमीटर में फैला है ये। और जो कि देखा जाए तो मंडला और सिवनी दोनों जिलों में है ये। और इससे एक और इम्पोर्टेंट बात निकलती है, इसे बारहसिंगा जो कि मध्य प्रदेश का राष्ट्रीय पशु है, ये यहाँ एकमात्र पाया जाता है यहाँ पर, जो कि कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है, इसी में बारहसिंगा देखने को मिलते हैं। तो इस क्वेश्चन से काफ़ी डिटेल है जो कि आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, पूर्व राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा का संबंध किस जिले से है? ऑप्शन है आपके पास इंदौर, विदिशा, भोपाल, सीहोर। शंकर दयाल शर्मा से एक क्वेश्चन पूछा गया था अभी हाल ही में कि इनका संबंध किस क्षेत्र से है, तो इनका संबंध राजनीति से है, जो कि हमारे राष्ट्रपति रह चुके हैं शंकर दयाल जी शर्मा जी। और ये मध्य प्रदेश में थे और मध्य प्रदेश से कहाँ से थे आपको बताना है। हो सकता है आगे आने वाले दिनों में ये पूछ ले। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड भोपाल। भोपाल से संबंध है शंकर दयाल जी शर्मा। और ऐसे ही अगर प्रधानमंत्री हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी की बात की जाए तो यह ग्वालियर से संबंध है। चलिए इस क्वेश्चन से इतना काफ़ी है, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला है, भारतीय वन रिपोर्ट 2019 के अनुसार सबसे अधिक जंगल किस जिले में काटे गए? ये मध्य प्रदेश में पूछा गया है कि मध्य प्रदेश में सबसे अधिक जंगल किस जिले में काटे गए हैं। पन्ना, जबलपुर, सीहोर, रायसेन। तो इसका करेक्ट आंसर जो है फ्रेंड सीहोर। सीहोर में सबसे अधिक वन काटे गए हैं यदि देखा जाए 2019 की रिपोर्ट के अनुसार। और पन्ना में सबसे अधिक वृक्षारोपण हुआ है या बड़े हैं वन वहाँ पर। और इससे ही एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश सबसे सर्वाधिक वन पाए जाते हैं मध्य प्रदेश में, भारत में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है, प्रदेश में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय आदिवासी विश्वविद्यालय किस जिले में स्थित है? आपको बताना है। भोपाल, इंदौर, जबलपुर, अनूपपुर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिर अनूपपुर में स्थित है इंदिरा गांधी राष्ट्रीय आदिवासी विश्वविद्यालय। और इंदिरा गांधी संग्रहालय की बात की जाए जो कि भोपाल में स्थित है।
अगला है, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक सोयाबीन किस पठार में होता है? आप सभी जानते हैं कि मध्य प्रदेश में सबसे अधिक सोयाबीन होता है भारत में, प्रथम स्थान रखता है इस क्षेत्र में। और एक और है हीरे, हीरा भी सबसे अधिक पाया जाता है मध्य प्रदेश में, जो कि पन्ना में पाया जाता है। ऐसे ही सोयाबीन कहाँ आपको पता पाया जाता है मध्य प्रदेश में, ये पठारों के नाम है, आपको इनमें से करेक्ट आंसर चुनना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड मालवा। मालवा के पठार में सब सर्वाधिक सोयाबीन होता है, जो क्योंकि यहाँ पर काली मिट्टी पाई जाती है, जो कि सोयाबीन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। और यहाँ खर खरगोन और खंडवा में कपास होता है काफ़ी। और बघेलखंड की बात की जाए तो यहाँ पर चावल सब सर्वाधिक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में दुष्यंत कुमार पांडुलिपि संग्रहालय कहाँ स्थित है? संग्रहालय पूछा गया है यहाँ पर, रायसेन, भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड भोपाल। भोपाल में स्थित है दुष्यंत कुमार पांडुलिपि संग्रहालय। और जनजाति संग्रहालय भी भोपाल में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट है, सांची स्तूप का निर्माण किसने करवाया था, किसके द्वारा कराया गया था सांची स्तूप का निर्माण? ऑप्शन है आपके पास कुछ इस तरह से, और जैसे कि महावीर, गौतम बुद्ध, अशोक या चंद्रगुप्त। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड अशोक। अशोक द्वारा ही सांची के स्तूप स्तूप का निर्माण कराया गया था, जो कि रायसेन जिले में स्थित है। ये भारत का सबसे बड़ा स्तूप माना जाता है, पर लेकिन यहाँ कभी भगवान बुद्ध कभी आए नहीं। नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश में लोकसभा सीटों की संख्या बतानी है आपको कितनी है। लोकसभा की सीट पूछी गई है यहाँ पर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड उनतीस। उनतीस लोकसभा की सीट है मध्य प्रदेश में। और इसकी राज्यसभा की बात की जाए तो ग्यारह ग्यारह करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्यसभा की सीट और लोकसभा की उनतीस। यदि विधानसभा की सीट बात की जाए तो दो सौ तीस विधानसभा की सीट है। ये हम हमारे द्वारा ये मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान में पढ़ाया चुका है ये वीडियो। आपने अगर उस वीडियो को नहीं देखा तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसमें सामान्य जानकारी, सारी सामान्य जानकारी जितनी भी है हमने उस वीडियो में कवर करी है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, मध्य प्रदेश का एकमात्र आदिवासी खेलकूद विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? आदिवासी खेलकूद विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थित है? सिंगरौली, अलीराजपुर, सीहोर, मंडला। यहाँ आदिवासी पूछा गया है, आदिवासी खेलकूद विद्यालय, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड अलीराजपुर। अली अलीराजपुर में ही आदिवासी खेलकूद विश्वविद्यालय है। यदि अलीराजपुर और झाबुआ की बात की जाए तो यहाँ पर सबसे अधिक भील जनजाति पाई जाती है और अलीराजपुर ही मध्य प्रदेश का सबसे पश्चिमी जिला है। ऐसा पूछ लिया जाता है कि मध्य प्रदेश का पश्चिमी जिला बताओ तो अलीराजपुर है, और पूर्वी जिला पूछा तो सिंगरौली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। यदि फ्रेंड अभी तक के हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक जरूर करें फ्रेंड। अगला है 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश में देश सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला कौन सा है? सर्वाधिक जिला वाला, सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला बताना है आपको 2011 की जनगणना के अनुसार। भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर। किस जिले में सर्वाधिक जनसंख्या आपको बताना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड इंदौर। इंदौर में 10 लाख से भी अधिक जनसंख्या है और काफ़ी भोपाल में भी हो चुकी है, पर इंदौर में सबसे ज़्यादा जनसंख्या है। और एक करंट से क्वेश्चन है इन दोनों का, यहाँ पर पुलिस कमिश्नर प्रणाली लागू हो चुकी है भोपाल और इंदौर में, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हो सकता है आने वाले पेपर में ये देखने को मिले। नेक्स्ट है, चचाई जलप्रपात किस जिले में स्थित है? आ, कई बार ये इसका नदी का पूछा जाता है, तो नदी का तो मैं बता दूंगा, पर आप देख लीजिए किस ज़िले में, आप ये बता दीजिए। रीवा, झाबुआ, शहडोल, गुना। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड रीवा। रीवा में स्थित है चचाई जलप्रपात, जो कि बीहड़ बीहड़ नदी पर स्थित है। और ऐसे ही पांडव जलप्रपात जो कि पन्ना में स्थित है। चुलिया जलप्रपात जो कि राजस्थान में स्थित है पर लेकिन चंबल नदी पर स्थित है। और नर्मदा नदी पर भी कई सारे जैसे धुआंधार जलप्रपात और कपिल धारा, दूध धारा, ये सब नर्मदा नदी पर स्थित है। तो इस जलप्रपात से इतना काफ़ी है। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला है, इनमें से किसके उत्पादन में मध्य प्रदेश प्रथम स्थान रखता है? आपको बताना है कि मध्य प्रदेश में सर्वाधिक कौन सी फसल होती है? कपास, गेहूं, मक्का, सोयाबीन।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड सोयाबीन। जैसे कि इससे पहले ये क्वेश्चन आया था कि किस पठार में पूछा गया था, तो अब यहाँ पर सबसे पहले पूछा गया है कि कौन सी फसल सर्वाधिक होती है, तो सोयाबीन होती है, जो कि मालवा का पठार सर्वाधिक यहाँ पर होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट है, प्रदेश में एकमात्र घड़ी बनाने का कारखाना स्थापित है। ये भी काफ़ी बार पूछा गया है क्वेश्चन। भोपाल, बुधनी, बैतूल, जबलपुर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड बैतूल। बैतूल में स्थित है घड़ी बनाने का कारखाना। और ऐसे ही दिया सिलाई का कारखाना ग्वालियर में है। और रेल डिब्बे का कारखाना बुधनी में है। और गन गैरेज फैक्ट्री ऐसे ही जबलपुर में स्थित है। गन गैरेज से और बम वगैरह यहाँ पर बनाए जाते हैं। मिसाइल वगैरह का भी काम चलता है यहाँ पर काफ़ी। मिलिट्री से संबंधित काफ़ी है जबलपुर में। और बैतूल से ही एक ताप्ती नदी निकलती है जो कि मुल्ताई से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। ये सारी डिटेल आपको याद करना है फ्रेंड, इसलिए हम बता रहे हैं क्योंकि ये सब पूछा जाता है, क्योंकि एक ही वीडियो में आपको इतनी सारी जानकारी मिल रही है। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और एक से दो बार देखें, तभी आपको ये सभी याद होगा। अगला है क्षेत्रफल, सॉरी यहाँ पर मिस्टेक हो गया। क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड छिंदवाड़ा। छिंदवाड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। यदि देखा जाए तो अगर सबसे छोटा तो निमाड़ी सबसे छोटा है भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ने से पहले बता दूं फ्रेंड, हमारे द्वारा मध्य प्रदेश के जितने भी प्राचीन नगर है और जिनका नाम अभी नवीन में चेंज हो चुका है बहुत से, जैसे कि उज्जैन का उज्जैनी, काकनास, त्रिपुरी, जबलपुर का रेवा, ऐसे बहुत सारे नगर जो प्राचीन नाम थे और अब उन्हें क्या कहा जाता है, ये वाला वीडियो हमने अपलोड कर दिया गया है। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो को ज़रूर देखें। अगला है मध्य प्रदेश साहित्य साहित्य परिषद की स्थापना किस वर्ष की गई थी? आपको बताना है। उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ छप्पन या उन्नीस सौ साठ।
तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड सेकेंड, उन्नीस सौ चौवन में मध्य प्रदेश साहित्य परिषद की स्थापना की गई थी, जो कि इसका मुख्यालय भोपाल में है। ऐसे ही कुछ परिषद के बारे में देख लेते हैं, जैसे कि कला परिषद उन्नीस सौ बावन में और साहित्य परिषद जैसे कि बता दिया आपको उन्नीस सौ चौवन में, हिंदी ग्रंथ अकादमी जो भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है ये उन्नीस सौ उनहत्तर में, और उर्दू अकादमी उन्नीस सौ छिहत्तर में, कालिदास अकादमी उन्नीस सौ अठहत्तर में और भारत भवन जो कि भोपाल में स्थित है उन्नीस सौ बयासी में इसकी स्थापना हुई थी। तो ये आप इसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगला है मध्य प्रदेश में प्रथम राज्यपाल, महिला राज्यपाल बताना है। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? आनंदीबेन पटेल, उमा भारती, निर्मला बुच, सरला ग्रेवाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड सरला ग्रेवाल, जो मध्य प्रदेश की प्रथम महिला राज्यपाल थी। और देखा जाए तो ये सभी महिलाएं प्रथम रही है। जैसे कि निर्मला बुच की बात की जाए तो ये मध्य प्रदेश की प्रथम महिला आईएएस रह चुकी है। उमा भारती जो कि मध्य प्रदेश की प्रथम सीएम थी, और आनंदीबेन पटेल जो कि पूर्व राज्यपाल रह चुकी है मध्य प्रदेश की। यदि वर्तमान के राज्यपाल आपको कमेंट करके बताना है कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है। अगला है निम्न में से किस जिले में कोरकू भाषा नहीं बोली जाती? आपको बताना है। जैसे कि जनजाति से संबंधित काफ़ी पूछे जा रहे हैं आजकल सवाल, तो ऐसे ही आपको बताना है कि कोरकू भाषा किस, किस क्षेत्र में नहीं बोली जाती। यहाँ पर नहीं बोल पूछा है तो आप प्रश्न को अच्छे से पढ़ लीजिएगा एक बार। खंडवा, जबलपुर, बैतूल या होशंगाबाद। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड जबलपुर। जबलपुर में कोरकू भाषा नहीं बोली जाती क्योंकि वहाँ पर कोरकू नहीं पाए जाते। कोरकू मध्य प्रदेश के बैतूल, छिंदवाड़ा और खंडवा ये क्षेत्र में मध्य प्रदेश में कोरकू पाए जाते हैं। ऐसे ही अगर भील की बात की जाए तो मध्य प्रदेश के अलीराजपुर, झाबुआ, धार के आसपास वाला क्षेत्र में काफ़ी पाए जाते हैं। और देखा जाए तो बैतूल में एक नहल भाषा भी बोल, बोली जाती है। और कोरकू से ही एक चटकोरा नृत्य संबंधित है इनसे। इतना काफ़ी डिटेल है इससे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट है मध्य प्रदेश में पुलिस वायरलेस प्रशिक्षण महाविद्यालय कहाँ है? वायरलेस प्रशिक्षण, वायरलेस परीक्षण महाविद्यालय पूछा गया है जो कि मध्य प्रदेश के इंदौर में स्थित है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला है, प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल स्थापित हुआ था। मध्य प्रदेश का पहला सैनिक स्कूल स्थापित हुआ था, कहाँ स्थापित हुआ था आपको बताना है। ऑप्शन है आपके पास कुछ इस तरह से, रीवा, सीहोर, भोपाल, जबलपुर। यदि सैनिक स्कूल की बात की जाए तो रीवा में स्थापित हुआ था पहला। यदि अब देखा जाए तो भिंड, मध्य प्रदेश के भिंड जिले में मध्य प्रदेश का दूसरा सैनिक स्कूल स्थापित होने वाला है, जो कि केंद्र की मंजूरी मिल चुकी है यहाँ पर। तो ये करंट अफेयर से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला है, चंदेरी का किला किस नदी पर, नदी के तट पर स्थित है? ये किस शहर, कौन से नदी पर है, ये भी काफ़ी बार पूछा जाता है। तो आप जितने भी नदी के तट पर स्थित है शहर, उनको ज़रूर याद कर लीजिएगा। जैसे कि इसमें पूछ लिया गया है चंदेरी का किला किस नदी के तट पर स्थित है, तो बेतवा नदी की नदी के तट पर स्थित है चंदेरी, जो कि बेतवा नदी आपको मैंने बता चुका हूँ इससे पहले कि रायसेन जिले के कुमरा गांव से निकलती है। इसी पर राजघाट परियोजना है और बाकी सभी सिंध बता दिए मैंने नदियों के बारे में काफ़ी डिटेल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। नेक्स्ट है होशंग शाह का मकबरा स्थित है, आपको बताना है, मांडू, रायसेन, चंदेरी या ग्वालियर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड मांडू। मांडू में है होशंग शाह का मकबरा, क्योंकि मांडू जो कि धार में स्थित है और काफ़ी यहाँ पर महल हो गए, मकबरे हो गए, काफ़ी बहुत सारे चीज़ यहाँ पर है पर्यटन स्थल। तो आप धार से जो मांडू है यहाँ से इसे तो याद कर लीजिएगा, काफ़ी क्वेश्चन आते हैं यहाँ से। अगला है, किस जिले में माड़ा गुफा है, माड़ा की गुफा स्थित है? सॉरी, हाँ, माड़ा की गुफा बताना है आपको कहाँ पर स्थित है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड सिंगरौली। सिंगरौली में स्थित है माड़ा की गुफा, जो कि मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला स्थित, पूर्वी जिला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, बिखरे मोती किसकी रचना है, आपको बताना है। माखनलाल चतुर्वेदी, सुभद्रा कुमार चौहान, भवानी प्रसाद मिश्र या कालिदास। तो फ्रेंड बिखरे मोती सुभद्रा कुमारी चौहान की है, जो कि काफ़ी इम्पोर्टेंट है, वेरी वेरी इम्पोर्टेंट आईएमपी है ये, काफ़ी बार पूछा गया है बिखरे मोती किसकी है, तो सुभद्रा कुमारी चौहान। और इनकी झांसी की रानी जैसी बहुत सारी है रचना, और उस पर हम अलग से वीडियो बनाएंगे इन सभी जितने भी संगीतकार हैं उनके ऊपर। अभी हम अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला है, खरबूजा महल किस जिले में स्थित है?
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड धार। धार में स्थित है। जैसे कि आपको बताया कि यहाँ पर बहुत सारे महल स्थित है, तो धार, धार जो कि धार में भी मांडू में स्थित है। और यहाँ पर एक और मांडू के साथ साथ पीतमपुर, पीतमपुर भी धार में आता है। कई बार पूछ लिया जाता है कि पीतमपुर किस जिले में स्थित है, तो धार में, ना कि इंदौर में। अगला है उदयगिरी जैन स्थल कहाँ स्थित है? आ, देखा जाए तो मध्य प्रदेश में पाँच से छः जैन धार्मिक स्थल है, उनमें से उदय उदयगिरी जैन स्थल आपको पूछा गया है, तो दतिया, विदिशा, दमोह, बैतूल। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड विदिशा। विदिशा में स्थित है उदयगिरी की गुफा, जो कि जैन जैन धर्म से संबंधित है। और बैतूल में देखा जाए तो मुक्तागिरी बैतूल में स्थित है। दमोह में कुंडलगिरी जैन स्थल स्थित है। चलिए इतना काफ़ी है इससे। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला है मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी कौन सा है? पक्षी पूछा गया है यहाँ पर, मध्य प्रदेश का राजकीय पक्षी, जो कि मध्य प्रदेश का जनरल नॉलेज क्वेश्चन है, ये तो हमें याद रहना ही चाहिए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड दुधराज। इसे ही शाह बुलबुल के नाम से जाना जाता है। यदि इसका वैज्ञानिक नाम भी पूछ लिया जाता है तो पैराटाइज फ्लाई कैचर इसका वैज्ञानिक नाम है। और मोर जो कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी है, सभी आप सभी जानते हैं। ये फ्रेंड हमारे द्वारा एक संस्था जितने भी अकादमी है, जैसे कला साहित्य अकादमी, उर्दू अकादमी, हिंदी अकादमी, कालिदास अकादमी, ये जितने भी अकादमी या संस्था है उसका हमने एक वीडियो डाला है, जो कि काफ़ी लोग ने इसे लाइक करा और देखा भी काफ़ी। तो इम्पोर्टेंट है, आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो आप देख सकते हैं हमारे प्लेलिस्ट में जाके, और नहीं तो हम इसकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लाइन डाल देंगे, आप वहाँ से भी इसे देख सकते हैं। अगला है प्रदेश का प्रथम चांदनी ताप विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड जबल सॉरी बुरहानपुर। बुरहानपुर में स्थित है प्रथम चांदनी ताप विद्युत केंद्र। बुरहानपुर की बात की जाए तो बुरहानपुर ताप्ती नदी पर स्थित है। अगला, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक जनजाति पाई जाती है, कौन सी जनजाति पाई जाती है? अभी यहाँ पर पूछा गया है, यहाँ थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। कौन सी जनजाति पाई जाती है सबसे अधिक? गोंड, भील, कोरकू या बैगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड भील जनजाति। यहाँ पर याद रखना कि भील जनजाति मध्य प्रदेश में सर्वाधिक पाई जाती है। अब गोंड पाई जाती है भारत में, पूरे भारत में गोंड जनजाति पाई जाती है। और यदि मध्य प्रदेश की बात की जाए पर्टिकुलर तो भील जनजाति पाई जाती है। यदि भील की बात की जाए तो अलीराजपुर, झाबुआ और बड़वानी, धार वाले क्षेत्र में पाई जाती है। और भूरी बाई का संबंध भी भील जाति से है, क्योंकि इन्हें अभी पुरस्कार दिया गया था पद्मश्री से। और एम पी पी एस सी में पूछा गया है इससे क्वेश्चन भूरी बाई से, और जनजाति से भी पूछा गया है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
यदि आप चाहते हैं कि जनजाति पर हम एक वीडियो बनाएं तो कमेंट कर दीजिएगा, तो हम इसे ज़रूर बनाएंगे। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें फ्रेंड। अगला है, प्रसिद्ध साहित्य पत्रिका वसुधा का प्रकाशन होता है, कहाँ से होता है आपको बताना है वसुधा पत्रिका का प्रकाशन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड जबलपुर। जबलपुर से होता है वसुधा का प्रकाशन, जो कि हरिशंकर परसाई द्वारा प्रकाशित की गई थी ये वसुधा पत्रिका का। अगला है ऐशबाग स्टेडियम। काफ़ी स्टेडियम में पूछ लिया जाता है, तो ऐशबाग स्टेडियम कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड भोपाल। भोपाल में स्थित है ऐशबाग स्टेडियम, जो कि दूधिया रोशनी से युक्त है। ऐसे कुछ स्टेडियम की बात कर ली जाए, जैसे कि होलकर स्टेडियम जो कि इंदौर में स्थित है, रानीताल क्रिकेट स्टेडियम जबलपुर में है, नेहरू स्टेडियम भी इंदौर में है, मेजर ध्यानचंद हॉकी स्टेडियम जो कि भोपाल में स्थित है, और ठाकुर रणमत सिंह स्टेडियम जो कि रीवा में स्थित है। तो आप इसे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, इतना काफ़ी है इसको क्वेश्चन से। देखो फ्रेंड, हमने कितने सारे डिटेल दे चुके हैं इस क्वेश्चन से, तो वीडियो को ज़रूर आपके दोस्त या फ्रेंड को शेयर करें। अगला है, मध्य प्रदेश में शूटिंग अकादमी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? शूटिंग अकादमी वर्ष पूछ लिया गया है यहाँ पर, 2005, 7, 10 या 15। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड 2007। 2007 में ही शूटिंग अकादमी की स्थापना की गई थी। जैसे कुछ बता देख लेते हैं, महिला हॉकी हॉकी अकादमी की बात की जाए तो 2006 में स्थापित की गए थे। बैडमिंटन अकादमी 2010 में स्थापित की गई थी। तीरंदाजी अकादमी 2013 में और क्रिकेट अकादमी 2016 में स्थापित की गई थी। तो आप इनके सन याद कर लीजिएगा। आने वाले क्वेश्चन में हम ये कहाँ पर है इसके बारे में भी जानेंगे। अगला है, एमपी में हॉकी अकादमी कहाँ है? जैसे कि आपको बताया था कि हम अगले क्वेश्चन में इस पर बात करेंगे, तो आपको बताना है हॉकी अकादमी कहाँ पर है, जबलपुर, भोपाल, ग्वालियर, इंदौर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड ग्वालियर। ग्वालियर में स्थित है हॉकी अकादमी। जैसे कि अगर हॉकी से बात, सॉरी थोड़ा सा आगे हो गया, हॉकी अकादमी जो कि ग्वालियर में स्थित है। अगले क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला है प्रसिद्ध मध्य प्रदेश के प्रसिद्ध खिलाड़ी संध्या अग्रवाल प्रसिद्ध खिलाड़ी संध्या अग्रवाल जो कि काफ़ी प्रसिद्ध है, इंदौर से रहने वाली है। इनका संबंध किस खेल से है आपको बताना है। Hockey, cricket, kho kho, table tennis. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड क्रिकेट। क्रिकेट से संबंधित है संध्या अग्रवाल जो कि कप्तान रह चुकी है क्रिकेट महिला क्रिकेट में। और ऐसे ही कुछ खिलाड़ी की बात कर ली जाए जैसे मुश्ताक अली जो कि क्रिकेट से संबंधित है, चंदू सरवटे, राजेश्वरी ढोलकिया जो कि काफ़ी बार पूछ लिया जाता है इनसे। और जैसे कि हॉकी में असलम शेर खान, मधु यादव, लतीफ़ अनवर, ये भी हॉकी से संबंधित है। और बैडमिंटन से बात की लिया जाए तो सरोजिनी आप्टे, सीमा भंडारी और तैराकी से सोनल सिसोदिया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसे। अगला है जल विहार मेले का, जल विहार मेला का आयोजन किस जिले में किया जाता है? आपको बताना कि जल विहार का मेला कहाँ लगता है या आयोजन कहाँ होता है, इसका बताना है आपको। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड छतरपुर। छतरपुर में ही जल विहार का मेला आयोजित किया जाता है। यदि छतरपुर की बात की जाए तो यहीं पर खजुराहो स्थित है जो कि चंदेल वंश से संबंधित है और यहाँ पर काफ़ी मंदिरों है, जैन धर्म से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ये जैसे कि मेला की बात की जाए तो हमारे तरफ मेला जितने भी मध्य प्रदेश के इंपॉर्टेंट मेले हैं उसका भी हमने एक प्रॉपर वीडियो बना के डाल दिया है, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। इसमें सभी मेले के बारे में हमने बताया गया है डिस्क्रिप्शन सहित। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। नेक्स्ट है तानसेन सम्मान की शुरुआत किस वर्ष की गई थी? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी चर्चे में है तानसेन सम्मान। और इसकी शुरुआत की बात की जाए तो उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी से शुरुआत की गई थी तानसेन सम्मान, जो कि ग्वालियर में स्थित है। इस तानसेन सम्मान यहाँ से शुरुआत की गई थी और ये तानसेन की याद में दिया जाता है संगीत के क्षेत्र में, जो कि और ये चर्चे में इसलिए है क्योंकि अभी इसकी राशि दो लाख रुपए दिए जाते थे पहले, लेकिन इसकी राशि अब पाँच लाख कर दी गई है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है करंट की दृष्टि से भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट है और इस सेशन का अंतिम क्वेश्चन है ये, मंगलनाथ का मंदिर किस जिले में स्थित है आपको बताना है। जबलपुर, उज्जैन, मांडू, चंदेरी। तो यदि मंगलनाथ का मंदिर पूछा जाए तो ये उज्जैन में स्थित है, जो कि उज्जैन में काफ़ी मंदिर स्थित है, जैसे कि ओम अपना महाकालेश्वर भी स्थित है। और उज्जैन की बात की जाए तो यह क्षिप्रा नदी के तट पर स्थित है। और मंगलनाथ के मंदिर को ही हमारा पृथ्वी का केंद्र बिंदु को माना जाता है, यहीं से ज्ञान की प्राप्ति हुई है ऐसा माना जाता है कि।
सॉरी, एक और क्वेश्चन है हमारा, ये भी बचे बच गया शायद ये। मध्य प्रदेश में कहाँ आदि शंकराचार्य की गुफा स्थित है? आदि शंकराचार्य जो कि करंट की दृष्टि से भी इम्पोर्टेंट है, इसलिए हमने यह क्वेश्चन लाया गया है कि करंट से भी हमें जानने को मिल जाए और शंकराचार्य के कभी काफ़ी, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी द्वारा भी इसकी मूर्ति का स्थापित की गई है अभी हाल ही में उत्तराखंड में, और मध्य प्रदेश सरकार द्वारा भी ये सबसे बड़ी मूर्ति जो कि ओमकारेश्वर में स्थापित होने वाली है खंडवा में, इसे शिवराज सिंह चौहान ने घोषणा की गई है। तो आपको बताना है आदि शंकराचार्य की गुफा कहाँ स्थित है? रायसेन, उज्जैन, ओमकारेश्वर, अमरकंटक। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फ्रेंड ओमकारेश्वर। ओमकारेश्वर में स्थित है आदि शंकराचार्य की गुफा, और यहीं पर सबसे बड़ी शंकराचार्य की मूर्ति बनने जा रही है। देखते हो आप कितने दिनों में होते हैं इसका बनने को तैयार। तो फ्रेंड, कैसे लगा हमारा सेशन? यदि सेशन अच्छा लगा हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों को, अधिक से अधिक दोस्तों को ज़रूर शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। और ये आपके लिए आज का सवाल है, आपको बताना है मध्य प्रदेश के वर्तमान मुख्यमंत्री, जो कि आप सभी जानते हैं कि हमारे मुख्यमंत्री हमारे मामा जी जो कि शिवराज सिंह चौहान जी है, ये किस क्रम के मुख्यमंत्री है? क्योंकि अभी अगर देखा जाए तो अभी कुछ ही दिन पहले MP पुलिस में राज्यपाल के क्रम के बारे में पूछ लिया गया था कि वर्तमान राज्यपाल किस क्रम के हैं। तो ऐसे ही हो सकता है आने वाले दिनों में हमें मुख्यमंत्री के क्रम भी पूछ लिया जाए। तो ये अब बता, आपको बताना है कमेंट करके, और कमेंट कमेंट जरूर कर लीजिए, करिएगा फ्रेंड। और अंत में फिर से एक बार फिर यदि आप हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। जल्द हाजिर होंगे ऐसे वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.